प्यारे बच्चों, 2/1/2024 को Class 12 Geography विषय का शॉर्ट मॉक टेस्ट का एग्जाम लिया गया। आपके ज़िला में यदि मॉक टेस्ट नहीं हो रहा है तो आप इन प्रश्नों को देखकर याद कर सकते हैं, कॉपी में नोट कर सकते हैं, क्योंकि जेसीईआरटी द्वारा निकाला गया क्वेश्चन बैंक, वीकली टेस्ट के प्रश्न, मॉक टेस्ट के प्रश्न, प्री बोर्ड के टेस्ट के प्रश्न, ये आपके फाइनल एग्जाम के लिए बहुत उपयोगी है। सारे प्रश्नों को नोट कर लीजिए और सब में जो कॉमन आपको मिलेगा वो क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट रट लीजिएगा आप, उसके आने के बहुत चांस हैं। शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल पर पहली बार है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले और भूगोल के बच्चों का यह वीडियो जरूर शेयर कर दे। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। सबसे पहले खंड ए में है आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न। टोटल आपका सोलह क्वेश्चन है एक नंबर का। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में पहली जनगणना कब की गई थी? तो भारत में पहली जनगणना जो है अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में की गई थी। दूसरा क्वेश्चन है आपका, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? तो भारत की जो जनसंख्या है एक सौ इक्कीस पॉइंट जीरो दो करोड़ है। तीसरा क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य आपका है बिहार। तो तीसरा का ए हो जाएगा बिहार। चौथा नंबर क्वेश्चन है, भारत का विशालतम भाषाई समूह निम्न में कौन है? तो यहाँ भाषाई समूह पूछ रहा है, तो यहाँ आपका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा भारतीय आर्य। पांचवा है, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार भारत में प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या, यहाँ स्पेलिंग थोड़ा सुधार लीजिएगा, जनसंख्या का औसत घनत्व कितना है? तो ये घनत्व जो है वो तीन सौ बिरासी है। बच्चों ये आंसर जो है वो जो शिक्षक के द्वारा ये मॉक टेस्ट का प्रश्न तैयार किया गया था उन्हीं के द्वारा ये आंसर दिया गया है, इसीलिए जो उन्होंने आंसर दिया है वही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। छठा क्वेश्चन है आपका, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत कब हुई? तो इसकी शुरुआत जो है वो दो हज़ार पंद्रह ईस्वी में हुई। सातवां है, भारत की कुल कार्यशील मतलब श्रमजीवी जनसंख्या कितना प्रतिशत भाग प्राथमिक कृषि सेक्टर में संलग्न है? तो ये आपका संलग्न है चौवन पॉइंट छः प्रतिशत। आठवां है आपका, निम्न में कौन सा नगर नदी तट पर अवस्थित नहीं है? इसमें नहीं है पूछ रहा है, तो आगरा है, भोपाल है, पटना है, कोलकाता है। तो यहाँ पर नहीं है पूछ रहा है, तो यहाँ आपका हो जाएगा भोपाल, आठवां का बी।
नौवां है, किसी झील के किनारे बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा? तो ये जो है आपका वृत्ताकार प्रतिरूप में आएगा, नौवां का बी हो जाएगा। दसवां है, मेगा नगर की जनसंख्या कितनी होती है? तो मेगा नगर की जनसंख्या जो है वो पचास लाख से अधिक होती है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कितनी आबादी गांवों में निवास करती है? तो गांव में निवास करने वाली जनसंख्या अड़सठ पॉइंट दो प्रतिशत। बारह है, निम्न में कौन सा भू उपयोग संवर्ग नहीं है? तो नहीं है तो वो हो जाएगा आपका सीमांत भूमि। बारह का बी हो जाएगा सीमांत भूमि। तेरह है, शुष्क कृषि में निम्न में कौन सी फसल नहीं बो, बोगी जाती, मतलब यहाँ बोई हो जाएगा, बोई जाती है। तो तेरह का आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गन्ना। चौदह है, भूमिंग कृषि कहाँ की जाती है? तो ये है आपका असम में की जाती है। चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो पश्चिम बंगाल चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और लास्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, रबी फसल ऋतु की समय अवधि क्या है? तो इसकी अवधि है अक्टूबर से मार्च। सत्रह नंबर है लघु उत्तरीय प्रश्न, भारत में जनसंख्या, यहाँ जनसंख्या हो जाएगा, जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारण क्या है? तो भारत में जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारण निम्न है। पहला, गर्म जलवायु। दूसरा है अकाल महामारियों पर नियंत्रण। तीसरा है चिकित्सा सुविधाओं का विकास। चौथा, जन्म दर में वृद्धि एवं मृत्यु दर में कमी। पांचवा है सरकार की नरम नीति। छठा है आपका धार्मिक एवं सामाजिक कारण इत्यादि। ये सभी जनसंख्या वृद्धि के कारण है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, ग्रामीण बस्तियों के विभिन्न प्रतिरूपों के नाम लिखिए। तो ग्रामीण बस्तियों के प्रमुख प्रतिरूप निम्न है: रेखीय प्रतिरूप, चौकपट्टी प्रतिरूप, तारा प्रतिरूप, वृत्ताकार प्रतिरूप, टी या वाई आकार के प्रतिरूप, दोहरे ग्राम, अनियमित प्रतिरूप। सी सेक्शन है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, चावल अथवा कपास उत्पादन के लिए आवश्यक अनुकूल दशाओं का वर्णन करें। मतलब चावल अथवा कपास में किसी एक का करना था तो दोनों का हम कर दिए हैं। चावल उत्पादन के लिए आवश्यक अनुकूल दशाएं निम्न है। पहला क्या है, तो तापमान जो है 21 डिग्री से 27 डिग्री सेल्सियस उपयुक्त है। वर्षा जो है 125 से 200 सेंटीमीटर कम वर्षा होने पर सिंचाई आवश्यक है। तीसरा, भूमि जो है वो समतल होना चाहिए, मिट्टी उपजाऊ जलोढ़ या चिकनी मिट्टी होनी चाहिए, मजदूर जो है सस्ते और पर्याप्त होने चाहिए। और इसका अन्य कारण है उन्नत यहाँ बीज हो जाएगा, बोझ लिखा गया, उन्नत बीज, उर्वरक, कीटनाशक दवाएं, पूंजी, सिंचाई, परिवहन की सुविधा आदि। अब उसी तरह कपास का जो है आवश्यक अनुकूल दशाएं निम्न है। तो इसके लिए तापमान जो है 20 डिग्री से 30 डिग्री सेल्सियस उपयुक्त है। साल में कम से कम 200 दिन पाला रहित होनी चाहिए। पकते समय तेज धूप होने चाहिए। दूसरा है वर्षा जो है 50 से 100 सेंटीमीटर उपयुक्त है। भूमि समतल होने चाहिए। मिट्टी उपजाऊ मतलब काली मिट्टी सर्वोत्तम है। मजदूर जो है यहाँ सर्वोत्तम लिखाएगा, ठीक से इसको सुधार लीजिएगा। मजदूर सस्ते एवं पर्याप्त होना चाहिए। और अन्य कारण में है उन्नत बीज, उर्वरक, कीटनाशक दवाइयाँ, सिंचाई सुविधा, पूंजी, परिवहन सुविधा होनी चाहिए। तो बच्चों ये थे आपके 2/1/2024 में मॉक भूगोल विषय का मॉक टेस्ट का आंसर। जल्द ही हम लोग नेक्स्ट वीडियो को भी देख लेंगे। 3 तारीख को भी आपका मॉक टेस्ट भूगोल का है, मतलब आज भी भूगोल का मॉक टेस्ट है, उसका मैं शाम तक वीडियो बना दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।